So hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So India में वैक्सीनेशन प्रोग्राम स्टार्ट हो गया है, होने वाला है। जब तक ये वीडियो आएगी तब तक वैक्सीनेशन प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा इंडिया में। और ये जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है वो इंडिया का नहीं बल्कि वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट वैक्सीनेशन प्रोग्राम होने वाला है। सो, जानेंगे इस लेक्चर में इस वैक्सीनेशन प्रोग्राम के बारे में, प्लस इसमें जो दो वैक्सीन का जो यूज़ किया है, लाइक पहली COVAXINE, दूसरी कोविशील्ड, इन दोनों के बारे में भी देखेंगे इस प्रोग्राम के बारे में। सो, ये है को कोरोना वायरस का चार्ट, मतलब कोरोना वायरस के केसेस जो अभी इंडिया में। सो, आज के लिए जो सोलह जनवरी का है, सोलह जनवरी के हिसाब से अभी तक इंडिया में एक करोड़ पाँच लाख के आसपास टोटल केसेज है, जिसमें से एक्टिव केसेस सिर्फ दो लाख हैं और जो रिकवर केसेस हैं वो एक करोड़ एक लाख से ज़्यादा हैं। सो अभी एक्टिव केसेस देखा जाए तो इंडिया में दो लाख हैं। सो और वर्ल्ड की टेबल देखा जाए तो वर्ल्ड पहले नंबर पर तो यूएसए जो तेईस मिलियन केसेस ले के साथ और इंडिया दस मिलियन केसेस के साथ। उसके बाद तीसरे नंबर ब्राज़ील आठ मिलियन केसेस के साथ एंड रशिया तीन million and United Kingdom also तीन मिलियन। सो जैसा भी यूनाइटेड किंगडम कंडीशन है, मुझे लगता है कि यूनाइटेड किंगडम दो तीन दिनों में रशिया को भी सरपास कर देगा कोरोना केसेस के चलते। सो, ये है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर के ट्विटर। सो उसमें बोला गया है कि सोलह जनवरी टुमारो सिक्सटीन जनवरी India begin the pan India roll out COVID nineteen vaccination. और उसमें बोला कि ये लॉन्च जो होगा वो साढ़े दस बजे से स्टार्ट हो जाएगा। सो, इसमें बोला है कि सो इसमें भी बोला है कि इंडिया का नहीं बल्कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट वैक्सीनेशन प्रोग्राम। और ये है डॉक्टर हर्षवर्धन हेल्थ मिनिस्टर। सो उन्होंने ही बोला है कि इसमें जो होने वाला start, so dedicated COVID nineteen control room को द्वारा उसमें बताया कि इसमें पूरी तैयारी हो गई है, बाकी जो हो रहा है इसको वैक्सीनेशन के प्रोग्राम के बारे में। सो, और ये डायरेक्टली कट आउट है पी एम ओ साइट से। तो इसमें लिखा है P M to launch pan India roll out of COVID COVID nineteen vaccination drive on सोलह जनवरी। तो ये सोलह जनवरी से स्टार्ट होगा। सो जब तक ये वीडियो आओगी तब तक तो ये वैक्सीनेशन प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका होगा। सो, इसमें ओवर पूरे इंडिया में ऐसे तीन हज़ार साइट्स हैं वहाँ पर, और जो सभी स्टेट्स और यूटीज़ में, सो वहाँ से ये वर्चुअली कनेक्टेड होंगी, उस तभी यहाँ से ये लॉन्च, इसको लॉन्च किया जाएगा प्रोग्राम। सो इसमें हंड्रेड बेनिफिशरीज होंगे, उनको वैक्सीनेट किया जाएगा at each site on the inaugurated day. So ये पहले दिन पर एक साथ ही ऐसे हंड्रेड बेनिफिशरी होंगे तो उनको एक साथ वैक्सीनेटेड किया जाएगा। इसके अलावा फॉरेन मीडिया भी इसको काफ़ी ज़्यादा कवर कर रही है। सो जैसे कि अल जजीरा, तो इसमें भी बोला है कि India deliver the Covid jabs for world biggest vaccination drive. So इसमें भी बोला है कि world biggest vaccination programme. So पहले स्टार्टिंग में तीस मिलियन जो हेल्थ वर्कर या बाकी जो अदर फ्रंट लाइन वर्कर्स हो, front line worker means police वाले हो गए, तो उनको सबसे पहले ये वैक्सीन दी जाएगी जिसमें तीस मिलियन हो। उसके बाद दो सौ सत्तर मिलियन मीन्स सत्ताईस करोड़ लोगों को ये वैक्सीनेशन दी जाएगी जो कि पचास से ऊपर तक के होंगे। सो इसमें ये बोला गया है। सो इसी वजह से फॉरेन मीडिया भी इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा कवर कर रही है। सो आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और Instagram फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। सो डिटेल्स में देखें तो ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट वैक्सीनेशन प्रोग्राम होने वाला है जो कि पूरे एंटायर लेंथ प्लस ब्रेथ, मतलब पूरी कंट्री लेंथ और ब्रेथ दोनों सब तरह से इसको कवर करेगा। सो स्टेटमेंट में पीएम ने बोला है कि ओवर तीन हज़ार साइट ऐसी है उसको all over across the India all states and union territories में इसको वर्चुअली कनेक्टेड किया जाएगा। व्हेन वो कब, जब प्राइम मिनिस्टर मोदी इसको इस प्रोग्राम को लॉन्च करेंगे। इसके अलावा twenty four seven dedicated call centre number भी इसमें लॉन्च किया गया है ताकि वो सब इन चीज़ों को मैनेज कर सके, बाकी इनके ऊपर नज़र रखे। So establish to address queries related to COVID nineteen. So जितने भी कोविड नाइन्टीन की रिलेटेड क्वेरीज होगी उसको ये कॉल सेंटर एड्रेस कर सके। इसके अलावा एक CoWIN platform, digital platform app भी लॉन्च की गई है बाय हेल्थ मिनिस्ट्री। तो इसको भी याद रखना, कोविन ऐप हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च की हुई है, तो एग्जाम में पूछा जा सकता है। Then इसके अलावा platform has been created for real time information, मतलब रियल टाइम इंफॉर्मेशन का वो ऐप भी है। सो इस, इसके अलावा vaccine stock, then tracking patient who needs, उसमें सब रियल टाइम इंफॉर्मेशन इसमें मिलेंगी। इसके अलावा जो हेल्थ के वर्कर हैं, both government and private sector including ICDS worker will receive vaccine during his during this phase. So इसमें गवर्नमेंट प्लस जो प्राइवेट वर्कर हैं उन सभी को वैक्सीनेट किया जाएगा पहले फेज में, इस फेज में। सो सबसे पहले हेल्थ वर्कर प्लस जो फ्रंटलाइन वर्कर उनको वैक्सीनेटेड किया जाएगा, उसके बाद नॉर्मल पीपल को किया जाएगा। Then इसके अलावा first to get vaccine will be thirty million health and other frontline worker, followed by two seventy million people aged for more than fifty और डीम्ड हाई रिस्क। सो इनको ये सब देखा जाएगा। इसके अलावा इन जब डोजेज को पहुंचाने के लिए या वैक्सीन को पहुंचाने के लिए एयरलाइंस का सहारा लिया गया। So airlines were due to deliver five point six five million vaccine doses on Tuesday. So मंगलवार को या ट्यूसडे को ये सारी वैक्सीन को डिलीवर किया जा चुका होगा या किया चुका है। Then इसको वेरियस सिटीज़ में एंड इसमें ये खबर दी है एविएशन मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी पूरी ट्विटर के माध्यम, calling the shipping of vaccine is a momentous mission. So सभी मिनिस्ट्री, सभी ऑर्गेनाइजेशन इस वैक्सीनेशन प्रोग्राम को स्टार्ट करने के लिए बहुत कड़ी मेहनत कर रहे हैं। सो इसी से देखा जा सकता है ये कितना बड़ा वैक्सीनेशन प्रोग्राम होगा। इसके अलावा adequate doses of both Covishield and Covaxin have already be deliver across the country. So Covishield और COVAXINE की जो वैक्सीन है, ये जो उनके डोजेज हैं पूरी कंट्री में सभी स्टेट और यूटीज़ में डिलीवर कर चुके हैं, कर चुकी जाएंगी। इसके अलावा active support of ministry of civil aviation, इसका भी सपोर्ट है because ये सारी चीज़ें बाय एयर के थ्रू पहुँचाई जाए। उसके अलावा बाय रोड ये सब चीज़ें इसमें इन्वॉल्व होंगी। इसके अलावा हेल्थ अथॉरिटी हेल्थ अथॉरिटी जो कि ईस्टर्न और वेस्टर्न स्टेट में है, उन्होंने बोला है कि वो अपने एक्सपीरियंस यूज करें, जो वो कौन सा एक्सपीरियंस जिसको रेगुलर चाइल्ड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम जो था, जो पोलियो वाला, तो उसके एक्सपीरियंस इसमें यूज़ किया जाएगा to ensure everyone gets covered and what they call the world biggest vaccination. So जो हेल्थ अथॉरिटी है उन्होंने बोला है कि जो हमने पहले जो पोलियो वाला जो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम चलाया था तो उसका एक्सपीरियंस यहाँ पे यूज़ करके ये वाला प्रोग्राम को और ज़्यादा इंश्योर और अच्छा तरीके से इसको करेंगे। Then इसके अलावा अब इसमें कोविशील्ड और COVACXINE के बारे में देखा जाए तो drug controller general of India, जिसको DCGI बोलते हैं, उन्होंने इस कोविशील्ड और COVACXINE को रेस्ट्रिक्टिव यूज़ के लिए अप्रूव किया था कोविड नाइन्टीन के लिए। सो रेस्ट्रिक्टिव यूज़ मतलब इसका मतलब ये कि approve for use despite the companies not having complete clinical trial, मतलब जो क्लिनिकल ट्रायल था वो पूरा कंप्लीट नहीं होता, तो उसी के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि रेस्ट्रिक्टेड यूज़ के लिए। तो ये इस पॉइंट को याद रखना, ये सिर्फ रेस्ट्रिक्टेड यूज़ के लिए है। सो, अगर इसमें पिक में देखा जाए तो ये Covishield, then this is Bharat Biotech के कोवाशील्ड। सो इस कोविशील्ड को एसएसआई मतलब सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और इसको बायोटेक के द्वारा इसको डेवलप किया गया था। दोनों को याद रखना, इस ये मैचिंग के लिए भी पूछा सकता है, कोविशील्ड सीरम के लिए, COVAXINE भारत बायोटेक। तो कोविशील्ड में अब फॉर एक ट्रिक के लिए हो तो जिसमें एस आ रही है तो उसको सीरम मान लेना, then बाकी दूसरी वाला कोवी वैक्सीन भारत भारत बायोटेक, तो ये चीज़ से याद रखना। सो, इसमें लिखा है कि reason for emergency approval, so reason उसमें जो इमरजेंसी अप्रूवल दिया है तो उसका क्या रीजन। सो, इसमें बोला है कि जो पेंडेमिक का टाइम जो चल रहा है तो वैक्सीन रेडी टू यूज तो अर्लीस्ट, उससे पहले उसको कवर करने के लिए इसमें ये दिया था। Then इसके अलावा अनदर गिनम कंसर्न इसलिए होता है कि जो म्यूटेशन जो था सार कोविड टू का, जो कि और नया स्ट्रेन आने लगा लाइक यूके में जो होने लगा था, उसको रोकने के it's now starting to go spread to other parts the world including India. तो जो पूरे बाकी अदर वर्ल्ड्स में वो स्प्रेड होने आता, उसके अलावा जो इंडिया में भी हो रहा था उसको रोकने के लिए ये सारे कदम, ये ये सारे जो स्टेप्स हैं वो लिए गए। इसी चीज़ वजह से यहाँ को इमरजेंसी यूज़ या रेस्ट्रिक्टेड जिसको बोला जाता है रेस्ट्रिक्टेड यूज़ के लिए इसको अप्रूव किया गया था इन वैक्सीन को दोनों के लिए। सो इस चीज़ को याद रखना। Then इसके अलावा इसके कुछ अपोजिशन में अभी था लाइक इसमें लिखा है कि vaccine out but data not missing, तो इसमें ये भी था। सो, जो फेज ट्रायल, जो फेज थ्री का जो ट्रायल हुआ था उसका जो डेटा था वो पब्लिक नहीं किया, तो ऐसे काफ़ी सारे न्यूज़ में भी आया था। तो कोविशील्ड कोविशील्ड उसका डेटा उसमें नहीं किया, उसको पब्लिक नहीं किया, आखिर वो सेफ है या कि ऐसे कुछ न्यूज़ भी बीच में आई थी। सो इस चीज़ को पर, इन सब चीज़ों को परे हटते हुए इस वर्ल्ड लार्जेस्ट कोविड वैक्सीनेशन प्रोग्राम को स्टार्ट किया गया सिक्सटीन जनवरी सुबह साढ़े दस बजे से। सो जब तक ये वीडियो आएगी तब तक तो ये प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका होगा, तो इस चीज़ को भी याद रखना। सो अगर इसमें पढ़ा जाए drug control general of India के बारे में, तो आखिर ये क्या होता है। सो डी सी जी आई, जिसको short form drug control of India, is responsible for, इसका मेन ऑब्जेक्टिव या मेन वर्क है अप्रूवल देना या लाइसेंस को देना for specified category of drugs को, मतलब ड्रग्स को या वैक्सीन होगी तो उसको अप्रूवल देना, such as blood and blood products या, या फोर्थ फ्लूइड्स या vaccine and sera in India. तो इन सब चीज़ों को अप्रूवल देता है, कौन देता है? ड्रग्स कंट्रोल ऑफ इंडिया। तो इस चीज़ को याद रखना। और ये किसके अंडर आता है? Ministry of health and family welfare. तो ये ministry of health and family welfare के अंडर आता है ड्रग्स कंट्रोल ऑफ इंडिया। तो इस चीज़ को अब याद रखना। सो ये जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम चल रहा है, जो वर्ल्ड का लास्ट प्रोग्राम चल रहा है, तो जिसमें इस चीज़ को मेन मेन पॉइंट इसमें याद रखना। तो अभी तो सबसे स्टार्टिंग में पहला ये जो हेल्थ केयर वर्कर है उनको दिया जा रहा है, तो प्लस जो इसमें फ्रंट लाइन वर्कर हैं उनको दिया जा रहा है। तो फ्रंट लाइन वर्कर कौन हो गए? जो पुलिस पर्सनल हो गए या जो आर्म्स फोर्स हो गई या वैसे हो गए, तो वो जो सबसे पहले वो करना है उनको ये दिया जाएगा। तो ये उनको हो गए फ्रंट लाइन वर्कर। उसके बाद नॉर्मल जो नॉर्मल पीपल हैं उनको दिया जाएगा। तो इस चीज़ को भी याद रखना। सो इसमें यही है। सो आज के लेक्चर में बस अपना है इतने। आप UPSC Library को सब्सक्राइब करते हो तो please subscribe the UPSC live and press the bell icon for the more updates. Thank You, धन्यवाद।